नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Minakshi Singh, आप सभी का मेरे channel Dr.Minakshi Homoeopathic consultant में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि यदि बॉडी में testosterone hormone का लेवल कम हो गया है तो उसको बढ़ाने के लिए आप कौन सी homeopathic medicine यूज़ कर सकते हैं, और साथ ही साथ कि अगर आपका लेवल कम है हार्मोन का आपकी बॉडी में तो उससे आपके शरीर में क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे, क्या-क्या परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं। testosterone क्या है? testosterone एक हार्मोन है जो कि मेल में प्राइमरी सेक्स हार्मोन्स के नाम से भी जाना जाता है। सेक्सुअल एक्टिविटी के अलावा इसका जो वर्क है वो स्टेमिना और मेटाबॉलिक एक्टिविटी को बढ़ाना भी है। साथ ही साथ जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं उनको बनाने में भी हेल्प करता है, उनके डेवलपमेंट में, उनके ग्रोथ में भी हेल्प करता है। और जो सेक्सुअली, जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं, मीन्स कि जब प्यूबर्टी होती है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, उनमें भी इसका बहुत ही रोल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। फीमेल में भी बहुत ही कम अमाउंट में testosterone का लेवल पाया जाता है, लेकिन वो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या होता है कि अगर एस्ट्रोजन हार्मोन की जगह testosterone का लेवल किसी वजह से बढ़ने लग जाता है तो फीमेल में आप देखेंगे कि उनमें हेयर ग्रोथ होने लग जाएगा, जो कि अनवांटेड हेयर ग्रोथ मीन्स उनके फेशियल पर देखेंगे कि हेयर आने लग जा रहे हैं, और साथ ही साथ जो ब्रेस्ट डेवलपमेंट है वो कम होने लग गया है, सेक्सुअल ऑर्गन्स जो है उनका डेवलपमेंट सही से नहीं हो रहा है। तो ये फीमेल्स में भी परेशानियां हो सकती हैं। और अगर मेल में ऐसे कैरेक्टर है तो आप देख रहे हैं जैसे जो testosterone है वो आपकी जो वॉइस है, मीन्स जब आप छोटे होते हैं तो आपकी वॉइस में एक सॉफ्टनेस होती है, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है तो वॉइस थोड़ा भारी होने लग जाती है, हार्श होने लग जाती है, और साथ ही साथ हेयर होने लग जाते हैं। हेयर मीन्स कि आपके प्यूबिक हेयर हैं, अंडर आर्म में हेयर ग्रोथ होने लग जाएगा, आपके हाथों पे, पैरों पे बाल आने लग जाते हैं। लेकिन अगर testosterone का लेवल मेल्स में कम हो रहा है तो उनमें जो हेयर ग्रोथ है या फिर सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं उनका ग्रोथ वो रुक जाता है, और जो आवाज़ है आवाज़ में भी एक सॉफ्टनेस मिलेगी, और साथ ही साथ जो मेल्स हैं वो सेक्सुअली एक्टिव होने में भी उनको प्रॉब्लम होगी। तो उस क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे अगर आपका testosterone लेवल कम है तो? सबसे पहले इसमें मेन है कि जो स्टेमिना है, बॉडी का पावर है वो कम होने लग जाएगा, थकान महसूस होगा, सुस्ती और बहुत ज़्यादा एक टेंशन रहता है, स्ट्रेस रहेगा, चिड़चिड़ापन फील होगा, और साथ ही साथ नपुंसकता भी देखने को मिल सकती है अगर testosterone का लेवल बहुत ज़्यादा डाउन चला गया है तो।
और फिज़िकल रिलेशन बनाने की इच्छा में भी कमी आने लग जाती है और फिज़िकल वर्क वर्कआउट भी ना करने का मन होता है कि हाँ थकान लग रही है, बहुत ज़्यादा सुस्ती हो रही है, इस वजह से किसी भी काम में मन नहीं लगेगा। क्या कारण हो सकता है testosterone लेवल के कम होने का? तो इसमें क्या है, testosterone का लेवल हमेशा एक समान नहीं रहता, ये कम या ज़्यादा होने लग होता रहता है। बट अगर लगातार इस हार्मोन के लेवल में गिरावट आ रही है तो इसके लिए डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए और अपना टेस्ट जो है रेगुलर कराते रहना चाहिए। तो रीज़न इनमें जो है, अगर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड आपको कोई डिजीज़ है तो भी आपका testosterone लेवल जो है वो कम हो सकता है। रेडिएशन treatment आप कोई ले रहे हैं, कीमोथेरेपी चल रही है तो भी इसके लेवल में गिरावट आ सकती है। अनुवांशिक डिजीज़ अगर आपको कोई है, जेनेटिक प्रॉब्लम है तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। साथ ही साथ अगर आपके बॉडी में आयरन का अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो वो भी testosterone के लेवल को धीरे धीरे कम करने लग जाता है। इसके अलावा अगर आप चिंता बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो ये भी आपके testosterone लेवल पर इफ़ेक्ट करता है। आपको कोई किडनी से संबंधित परेशानी है और साथ ही साथ अगर आप अल्कोहल का सेवन ज़्यादा कर रहे हैं या मोटापा ज़्यादा है तो भी आप में ये परेशानियां आ सकती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से homeopathic medicine हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं और आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव रहेंगी। तो इसमें सबसे पहली homeopathic medicine है जो कि है testis. Testis को आपको 3x potency में लेना है। testis जो है testosterone लेवल को बढ़ाने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है और ये जो है आपके एस्ट्रॉन का लेवल बढ़ाएगा testosterone का, और धीरे धीरे आपके जो अंदर symptoms डेवलप हुए हैं, थकान है, सुस्ती है, उन सबको भी धीरे धीरे कंट्रोल करता है। तो इस मेडिसिन की आपको दो दो टैबलेट यूज़ करनी है, दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम यूज़ करना है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है Selenium. Selenium भी इसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है, चाहे आपके अंदर जो मैंने symptoms बताए हैं, थकान, सुस्ती या चिड़चिड़ापन है, नपुंसकता की प्रॉब्लम डेवलप हो रही है, तो ये सब अगर symptoms हैं तो भी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो इसके लिए आपको दो दो टैबलेट दिन में तीन बार यूज़ करना है, सुबह दोपहर शाम। ये दोनों मेडिसिन ही कम से कम आपको तीन महीने यूज़ करना है और आप देखेंगे कि आप में जो symptoms हैं, जो आपको परेशानी है, वो धीरे धीरे कम होने लग जाएगी और testosterone का लेवल भी आपका नॉर्मल जाएगा। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट homeopathic मदर टिंचर बताने जा रही हूँ जो कि आपको यूज़ करना है। इसमें सबसे पहला मदर टिंचर है yohimbinum. Yohimbinum को आपको मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना है। Yohimbinum अगर आपको testosterone का लेवल आपका डाउन है और साथ ही साथ अगर आपको नपुंसकता की परेशानी है, आपका फिज़िकल रिलेशनशिप बनाने में मन नहीं लगता है, तो ये सब अगर परेशानियां हैं आपको, तो इसके लिए ये yohimbinum जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। Yohimbinum को आपको 10-10 बूंद लेना है, सुबह दोपहर शाम, दिन में तीन बार। आपको वन फोर्थ कप पानी लेकर के 10 बूंद डाल के सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार पीना है।
और नेक्स्ट मदर मदर टिंचर है अश्वगंधा। अश्वगंधा भी इसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप में स्टेमिना की कमी हो गई है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम हो रहा है, फिज़िकली एक्टिव नहीं है, तो इसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो इस मेडिसिन की भी आप 10-10 बूंद ले सकते हैं सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वन फोर्थ कप पानी लेकर के सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार दस दस बूंद डाल करके आपको पीना है। इन सभी मेडिसिन को कम से कम आपको तीन से चार महीने यूज़ करना ही करना है। आप देखेंगे कि जब आप मेडिसिन लेना स्टार्ट करेंगे, थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे कि आपका जो स्टेमिना लो होने लग गया था वो आप गेन करने लग गए हैं, आप फिज़िकली थोड़े एक्टिव होते जा रहे हैं और धीरे धीरे आपका testosterone का लेवल जो है वो भी नॉर्मल पहुंचने लग जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इससे संबंधित कोई क्वेरी है, कुछ क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप मुझसे किसी डिजीज़ के रिगार्डिंग अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जा कर के आप मुझसे अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि आप मेरे नेक्स्ट वीडियोस से अपडेटेड रहें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.